जालाउन में 5 बर्षिय मासूम बच्ची के साथ गैंग रेप जालाउन में आज एक बार फिर मनप्ता शरमसार हुई है जालाउन के आटा थाना छेतर में दिल को जग जोर देने वाली घटना खटित हुई है जहां पर आज एक पांच बर्शी मासूम बच्ची के साथ गैंग रेप की घटना सामने आई है मामला आटा थाना छेतर के एक गाउं का है जहां पर आज एक पांच बर्शी मासूम बच्ची को घर के पास खेलते समय अगबा कर गैंग रेप की घटना को अंजाम दिया गया पीडित मासूम के पिता के अनुसार पूरी घटना में गाउं के ही तीन लड़के शामिल थे और उन्हीं ने पूरी वारदात को अंजाम दिया लेकिन पुलिस सिर्फ दो नाबालिक लड़कों को ही इस पूरी वारदात में शामिल मान रही है वहीं घटना की सूचना पर मौके पर पहुँची पुलिस ने बच्ची को इलाज के लिए अस्पताल भिजबा दिया और दो नाबालिक आरोपियों पर मुकदमा दर्ज कर गिरफतार कर लिया और वानु था कि अपर इसकी सूची साब आप उख जानकारी हुए अब को साथ एक गंटे बात हुई है अब लोग पर खे और गाहां में थोड़ी घूमने गए ते रिचाच करवाने से विटिया कहां कि वहां खे गई थी मेरे में खायं को खेले लेंगे हैं तो फिर आपको जानकारी ही हुए अब को लोग वागों हमको धूना परोस वालों ने तो हम वहां से आए था था हमको अब अब आप कहां पर आए तो अब तो अब दब चलेगी तब आदा मिले अन लड़कों की एज क्या थी लड़कों की ऐसे चग्रे 15 साल भी थी और 13 साल सब्की होगी एक इस सटाइब थाई साल गिरे मारे मारे में लिए तो कालपी का यह दिखाने कालपी की बाद क्या कह पुलिस अभी क्या कर रही है कुशी को पकड़ पाई या नहीं पकड़ लिए हैं दो पकड़ गए अब देखा तीर सारे पकड़ रहा है आठा थाने के संधी गाओं में आज साम को एक नावालिक बच्ची के साथ दुसकर्म की बात सामने आई है जिस पर अभ्योग पंजीकित कर लिया गया है और बच्ची को मेडिकल परिछण इलाज के लिए महिलाची किस साले में बेजा गया है जहां उसकी इस्तिती सामान है आरोपी अपचारी गण को समझ से न्याले में कल परस्तुत किया जाएगा और गाओं में पुलिस प्रबंद किया गया है इस्तिती सामान है सर किसने आरोपी जटना में सामान है दो बच्चे हैं दो लड़के हैं जिनकी उमर एक की करीब 11-12 साल है दूसरे की 13-14 साल